अब सबको मेरा नमस्ते अभी मैं आपको विटमिन B12 के बारे में थोड़ा पताने वाली हूँ B12 एक विटमिन है और वो प्रकार एक पोशन तत्वा है अगैन बहुत ही महत्वपुर्ण पोशन तत्वा है जैसे सारे तो पोशन तत्वा महत्वए कही है यह जो B12 है अनफॉर्चनली हम लोग को जो वेजिटरिन फूड है दूद और दूद की जो उत्पादन है उसको करेता है तो आपको यह जहान में रखना कादना अगर आप कोई वजटन है तो उनको at least अन्सल्स कुरिये कि कि वो अचले सह कैपर बीक्रमोर्ण और दितSt लित और विगन तो वो द्रद्वासं नहीं भी ले रहे तो उनको सप्लिमेंट लेना जरूरी है और उनको बोलों के डॉक्टर के पास जाके सप्लीमेंट दवाई ले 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 लेकिन यह B12 important है क्योंकि B12 का काम ज्यादा से ज्यादा हमारे जो nervous system है nervous system हमारा जो you know mustache है हमारा जो peat है जो spine है उस पे बहुत ज्यादा है ठीक है तो प्लीज आप ध्यान में रखें कि B12 आपको हर साल अगर हो सके तो B12 विटमिन D आप चेक करवाईए तो आपको पता चलेगा कि आपका B12 सही मातरा में है के ने खुन में ठीक है मच्छी है मतन है कलेजी है उसमें आपको B12 मिलेगा डेफिनिटली मिलेगा और दूसरा क्या है कि अगर B12 की अगर कमी है प्कुन में तो बहुत सारे issues है इस्पेशली छोटे बच्चों में ठीक है उनसे उनका जो दिमाग का जो IQ है वो भी कम हो सकता है वो सोच नहीं सकेंगे आगे पढ़ नहीं सकेंगे अगर यह बहुत टाइम से चला तो यह पर्मिनिंट डामेज हो सकता है बच्चों में ठीक है वैसे ही हम लोग अडेल्ट म को मैंटेन करने के लिए यह B12 होना जरूरी है दुछरा क्या कि अगर B12 कम होगा तो हम लोग को कैंसर की बिमारी भी होने के चांसे है तो और बहुत सारे B12 के इंफेक्ट बच्चों में अगर प्रेगनेंट मदर्स ने B12 अगर कम ली तो बच्चे को निरल ट्यूब डिएक होने की चांसे है तो यह तीन जो मैंने हमे बताती हूं है यह एक कोलीन है, B12 है और फोलेट है यह तीन बच्चे की जो निरल ट्यूब जो बन रहा है जहांसे उसका मैदो बनेगा जहांसे इसका इसका自ौइन बनेगा तो वह बना जो ज़ने गया बनेंगा, तो वो बनाना और अभी मैं आपको तीन टुटोरिल दिखाने वाले हूँ, एक तो है आपका importance of B12, दुसरा है recipes, एक तो vegetarian recipes है और दुसरी non-vegetan recipes है, ठीक है, धन्यवाद विटामिन B12 के महत्वपर बने spoken tutorial में आपका स्वागत है, इस tutorial में हम जानेंगे शरीर में विटामिन B12 की जरूरत, इसकी कमी के कारण और लक्षन विटामिन B12 से भरपूर खाने के स्त्रोथ, विटामिन B12 एक महत्वपूर्ण B विटामिन है, और कुछ खाने के पधार्थों में अपने आप से मौजूद होता है, यह पानी में घुलता है और इसे कोबैलमिन के नाम से जाना जाता है, हमारे आथ के अच्छे बैक्टरिय से इसकी कुछ मात्रा बनाई जाती है, इस विटामिन के परिपूरग भी बाजार में मिलते हैं, विटामिन B12 की खुराक लेने से पहले कृपया अपने डॉक्टर से सलाह ले, विटामिन B12 हमारे शरीर में कई जरूरी भूमी का निभाता है, यह सही लाल रक्तकोशी का बन और DNA संसलेशन के लिए जरूरी है, शिशू को जन्म देने वाली उम्र की महलाओं के लिए विशेश रूप से यह विटामिन जरूरी है, परियाप्त मात्रा में विटामिन B12 का लेना निूरल ट्यूब की कमियों को रोकने में मदद करता है, निूरल ट्यूब का दोश दिम विटामिन B12 के साथ साथ फोलेट कोलीन की भी जरूरत होती है, एक अन्य टुटोरियल में फोलेट और कोलीन के महत्व के बारे में बताया गया है, जादा जानकारी के लिए एक रुपया हमारी वेबसाइट पर जाएं, निूरल ट्यूब कमी के कारण शिशू में शारिरिक अक्षमता हो सकती है, पैरों की मास पेशियों में कमजोरी और लखवा भी हो सकता है, घुमावदार रीड और मुत्राशैपल नियंत्रण का नुकसान यह इसके अन्य लक्षण है, खाने और निगलने में मुश्किल आना भी आम बात है, विटामिन B12 का दूसरा काम शिश्यों के दिमाग का विकास है, यह दिमाग से जुड़े कई कामों को बहतर बनाने में मदद करता है, उदाहरन के लिए ध्यान लगा पाने का समय, याददाश, योजना और समस्या को सुलझाना, विटामिन B12 फोलेट को भी उसके सक्रिय र में कई भूमिकाओं को निभाने के लिए अपने सक्रिय रूप में जरूरी होता है, उदाहरन के लिए विकास, मरमत और शरीर में नई कोशिकाओं को बनाना, इन सभी कामों को करने के लिए B12 का सोखना भी जरूरी होता है, अब मैं आपको बताऊंगी कि यह शरीर में कैसे सोखा जाता है। खाने में विटामीन B12 एक प्रोटीन से जुड़ा होता है। शरीर को विटामीन B12 को सोखने के लिए दो चरन ज़रूरी है। सबसे पहले पेट का एसिड उन प्रोटीन से विटामीन B12 को अलग करता है। तब पेट एक और प्रोटीन स्त्रावित करता है जिसे इंट्रेंसिक फैक्टर कहा जाता है। B12 फिर इंट्रेंसिक फैक्टर से जुड़ जाता है और अंत में सोख जाता है। विटामीन B12 के अच्छे से न सोखे जाने की वज़ह से इसकी कमी हो सकती है। उदाहरन के लिए जिन लोगों को पर्निशियस एनिमिया हो उनमें इसके सोखने पर असर पड़ता है। इस थिती में शरीर इंट्रेंसिक फैक्टर प्रोटीन को नहीं बना पाता है। विटामीन B12 के सोखने के लिए इंट्रेंसिक फैक्टर ज़रूरी है जैसा की पहले बताया गया है। कम सोखना कई वज़हों से भी हो सकता है। उदाहरन के लिए खराब बैक्टेरिया के विकास के कारण या आंत में सूजन। गैस्ट्रीक बाइपास सरजरी विटामीन B12 के सोखने को भी कम करती है। आतों के कीडे विटामीन B12 के स्तर को भी असर करते है। ये कीडे हमारे खून से विटामीन B12 लेते है और इसकी कमी का कारण बनते है। इसलिए डॉक्टर से सला लेने के बाद नियमीत रूप से कीड़े मारने की दवा लेनी चाहिए. B12 की कमी का एक अन्यकारण है इसका कम सेवन. 65 वर्षे से अधिक उम्रके बुढ़े पूर्शों और महलाओं में इसका सेवन बहुत कम हो सकता है. शाकाहरियों में कम सेवन देखा जाता है और उनमें जो दूर और दूद से बनी चीजे नहीं लेते हैं. शाकाहरियों में कभी-कभी विटामिन B12 की कमी का पता नहीं चल पाता है. ऐसा इसलिए है क्योंकि उनकी खुराक आम तोर पर फोलेट से भरपूर हो सकती है. ज्यादा फोलेट B12 की कमी जैसे एनिमिया के शुरुवाती लक्षनों को चुपा सकता है. नतीजन नसों का नुकसान जादा हो सकता है. इसका पता तभी चल सकता है जब कमी गंभिर हो जाए. इसलिए फोलेट और विटामिन B12 दोनों को भरपूर मात्रा में लेना ज़रूरी है. फोलेट को लेने की मात्रा और इसके खाने के स्त्रोतों को एक अन्य टुटोरियल में समझाया गया है. आईए अब विटामिन B12 की कमी के लक्षनों पर नजल डालते है. जीव में दर्द और मुह के चाले इसके सामा न्य लक्षन है. पेट में सूजन भी हो सकती है. एनिमिया विटामिन B12 की कमी का एक आम लक्षन है. यह एक ऐसी स्थिती है जिसमें परियाप्त स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं की कमी होती है. लाल रक्त कोशिकाओं शरीर के उतकों तक जरूरत के मुताबिक ओक्सिजन ले जाती है. पिलापन, ठकान और सास की तकलिफ अनिमिया के संकेत है. भूख कम लगना, दस्त और पीलिया भी देखा जाता है. B12 की गंभिर कमी माईलीन शीथ को नुकसान पहुचाती है. माईलीन शीथ नसों के चारो और एक सुरक्षात्मक परत है. इसलिए तंत्री का तंत्र पर असर होता है. शीष्यों में इसका परिनाम इन्फेटाइल ट्रेमर सीन्डरोम हो सकता है, जिसे ITS भी कहा जाता है. यह शाकाहरी माउद्वारा दूध पीने वाले शीष्यों में होता है, जो डेरी भी नहीं लेते. डेरी उत्पादों में दूध और दूध से बनी चीजे शामील है. ITS की खास लक्षनों में से एक कमपन है. ऐसे कमपन जटकेदार होते हैं और रुक रुक कर या लगातार हो सकते हैं. पीला चेहरा पतले और बिखरे सूखे बाल अन्य लक्षन है. घुटनों, कोहनी और पोर पर भी गहरे रंकी त्वचा देखा जाता है. ऐसे शिशू चिड़-चिड़े होते हैं और आसपास के वातावरण में कम रुची दिखाते हैं. वे बिना किसी भाव के एक तक घुरते रहते हैं. बी ट्वल्व की कमी से शिश्यों में मानस्रीक और शारीरिक विकास में देरी हो सकती है. उन्हें सीखने और ध्यान देने में कठिनाई हो सकती है. वयसकों में खराब प्रतिवर्त क्रिया हो सकती है. और बिगडा हुआ संतुलन और समनवय भी. हाथों या पेरों में जुन-जुनी या चुभन भी हो सकती है. भ्रह्म और दोरे बाकी के लक्षन है. नजर और याददाश पर भी इसकी कमी का असर होता है. मती भ्रह्म एकाग्रता की कमी और अवसाद भी हो सकता है. विटामिन B12 की कमी से रिदय रोगों का खत्रा भी बढ़ जाता है. सीने में दर्द और अस्पश्ट बोलना भी हो सकता है. अब मैं आपको समझाऊंगी कि यह कैसे होता है. होमोसिस्टीन को मेथियोनिन में बदलने के लिए विटामिन B12 जरुरी होता है. होमोसिस्टीन और मेथियोनिन प्रोटीन बनाने के लिए इस्तमाल होने वाले एमिनयो असीर के प्रकार है. होमोसिस्टीन का उचा स्तर रुदय को नुकसान पहुचा सकता है. B12 की मदद से होमोसिस्टीन मेथियोनिन में परावर्तित हो जाता है. इस तरह शरीर में होमोसिस्टिन का स्तर कम हो जाता है और हमारा दिल नुकसान से बचता है विटामिन B12 की कमी से बचने के लिए हर उम्र के लिए परियाप्त सेवन की सलह दी जाती है चह से बारा मेहने के शिश्यों के लिए रोज एक पुर्णांक दो माइक्रोग्राम की सलह दी जाती है एक से छे साल के शिश्यों के लिए भी एक पुर्णांक दो माइक्रोग्राम की सलह दी जाती है साथ साल के उपर के शिश्यों और किशोरों के लिए यह दो पुर्णांक दो माइक्रोग्राम है वयस्क पुर्षों और महलाओं को भी रोज दो पुर्णांक दो माइक्रोग्राम लेना चाहिए गर्भवती और दूर पिलाने वाली महलाओं के लिए इसकी जरुरत जादा है गर्भवती महलाओं के लिए रोज 2.45 माइक्रोग्राम की सलाह दी जाती है दूर पिलाने वाली माओं के लिए रोज 3.2 माइक्रोग्राम की सलाह दी जाती है विटामिन B12 की जरुरी मात्रा को खाने में से पूरा लिया जा सकता है और परिपूरक से भी विटामिन B12 पशुआधारित खाने के पदार्थों में पाया जाता है मचली, चीकन, मास और अंडे विटामिन B12 के अच्छे स्त्रोथ है एक अंडे में लगभग 0.6 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है 75 ग्राम बकरी के मास में लगभग 2.3 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है 75 ग्राम चीकन में लगभग 0.3 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है सीप मचली, कलेजा, गुर्दा और दिल भी इसके भरपूर स्त्रोत है 50 ग्राम बक्री के कलेजे में लगभग 45 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है 50 ग्राम सीप में 49 माइक्रोग्राम होते है क्रिपया ध्यान दे कि एक वर्ष से कम उम्रके शिश्यों को सीप मचली नहीं दी जानी चाहिए दूद और दूद से बने चीजों में विटामिन B12 भी होता है 250 मिलिलिटर एक गिलास दूद में लगभग 0.3 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है 150 ग्राम या एक कटोरी दही में लगभग 0.2 माइक्रोग्राम विटामिन B12 होता है खाने के स्त्रोटों के अलावा स्वस्थ आथ को बनाए रखना भी ज़रूरी है एक स्वस्थ आथ विटामिन B12 को शरीर में बहतर सोकता है शाकाहरी खानों में विटामिन B12 बिलकुल नहीं होता या न्यूनतम होता है हाला कि इसे कुछ तरीकों से बढ़ाया जा सकता है उदाहरन के लिए अंकूरित करके और खमिर उठाने से भीगोने और भुने की सलाह भी दी जाती है ये सब खाने में से एंटी न्यूट्रियंट्स को कम करने में मदद करते है एंटी न्यूट्रियंट्स हमारे शरीर में कुछ पोशक तत्वों के सोकने को रोकता है एंटी न्यूट्रियंट्स के उदाहरन ओक्सलेट्स और फाइटेट्स है विटामिन B12 का भरपूर सेवन करे और अच्छे स्वास्त के लिए एक स्वास्त आंत बनाई रखे अब यह टुटोरियल यही समाथ होता है यह स्क्रिप्ट बेल्ला टोनी द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहांकिता अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद विटामिन B12 से भरपूर मासाहारी खाना बनाने के तरीकों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे विटामिन B12 से भरपूर खा दिर स्रोत कुछ मासाहारी खाना बनाने के तरीके पहले हम समझेंगे कि विटामिन B12 क्या है और हमारे शरीर में इसकी जरूरत क्या है विटामिन B12 पानी में घुलने वाला B विटामिन है और इसे कोबालमिन के नाम से भी जाना जाता है यह शरीर में अलग-अलग कामों के लिए जरूरी है कुछ उदाहरन देखते हैं यह लाल रक्त कोशिकाओं और DNA के संचलेशन के लिए जरूरी है यह विटामिन शिशु को जनम देने वाली उम्र की महिलाओं के लिए भी बहुत जरूरी है परियाप्त विटामिन B12 का सेवन शिशु में निूरल ट्यूब दोश को रोकने में मदद करता है निूरल ट्यूब दोश दिमाग या रीड की हड़ी के जनम दोश है दिमाग से संबंधित कारियों की बहतरी के लिए विटामिन B12 की भूमिका होती है उदाहरन के लिए ध्यान अवधी, या दाश्त, योजना और मुश्किलें हल करना विटामिन B12 के फाइदों को एक अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है क्रिप्या जादा जानकारी के लिए हमारी वेब साइट पर जाएं अगला विटामिन B12 से भरपूर खादिस रोतों को देखते हैं विटामिन B12 केवल मासाहारी खाने में पाया जाता है सीपदार मचली, कलेजी, गुर्दे और हरिदय बहुत अच्छे उदाहरण है मचली, मास, चिकन, अंडे भी अच्छे स्रूत है अब खाना बनाने की तैयारी देखते हैं पहला है चिकन का दिल और कलेजी करी इसको बनाने के लिए एक चिकन का दिल और कलेजी लें इनकी भी जरूरत होगी एक कटा हुआ प्यास एक कटा हुआ टमाटर एक चमच अद्रक लहसुन पिसा हुआ आधा निम्बू मुठी भर धुली और कटी हुई धन्या की पतिया आपको बताये गए मसालों की जरूरत होगी एक चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच धन्या पाउडर एक चमच जीरा पाउडर एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच गरम मसाला पाउडर नमक स्वाद अनुसार ले और एक बड़ा चमच तेल या घी तरीका चिकन के दिल और कलेजी को अच्छी तरह धो ले, उन्हें एक कटोरे में ले, उन पर पिसा हुआ अद्रक लेसुन, हल्दी और नमक लगाएं इसे पंद्रा से बीस मिनट के लिए अलग रख दें एक बर्तन में तेल या घी गरम करें और उसमें कटे हुए प्यास डालें हल्का सुनहरा होने तक भूने कटा हुआ टमाटर और सभी मसाले डालें अच्छी तरह मिलाएं और धीमी आंच पर तीन से पांच मिनट तक पकाएं फिर इसमें कलेजी और दिल डालें आधा गिलास पानी डालें और बर्तन को ढख दें धीमी आंच पर साथ से दस मिनट तक पकाएं करी को धुली और कटी हुई धनिया पत्यों से सजाएं चिकेन दिल और कलेजी करी तैयार है इस करी का एक कटोरा लगभग 8.7 माइक्रोग्राम विटामिन B12 देता है दूसरा है मचली करी मैं करी बनाने के लिए रावस का इस्तेमाल करूँगी आप आसानी से मिलने वाली कोई भी मचली का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे की रोहू, हिलसा, बांगडा ये विटामिन B12 से भरपूर है इस करी को बनाने के लिए जरूरी सामगरी है देड़ सो ग्राम साफ और धुली रावस एक कटा हुआ प्याज आधा कटा हुआ टमाटर एक चोथाई नारियल लेसुन की चार से पांच कलियां एक चमच जीरा चार से पांच कडी पत्ते आपको जरूरत होगी आधा चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चोथाई चमच हल्दी पाउडर कोकम्प या इमली का एक टुकड़ा एक बड़ा चमच तेल या घी नमक स्वाद अनुसार तरीका प्यास टमाटर नारियल लेसुन और जीरा पीस लें एक बरतन में तेल गरम करें और उसमें कुछ कड़ी पत्ते डालें फिर तैयार किया पिसा हुआ घोल डालें और इसे साथ से दस मिनट के लिए कम आँच पर भूनें इसमें मसाले और कोकम या इमली डालें और अच्छी तरह पकाएं एक गिलास पानी डालें और करी को उबाल लें फिर इसमें मच्छी के धुले और साफ किये हुए टुकडे डालें धक कर पांच से साथ मिनट तक पकाएं अब करी को धनिया पत्यों से सजाएं मच्छी करी तैयार है इस करी की एक कटोरी आपको लगभग पांच माइक्रोग्राम विटामिन बी ट्वेल देगी मच्छी की जगा आप जींगा, केकडे या सीप का इस्तिमाल भी कर सकते हैं यदि आप डेट सो ग्राम जींगा लेते हैं तो आपको 6 माइक्रोग्राम विटामिन बी ट्वेल मिलेगा यदि आप 1500 ग्राम केकणू को लेते हैं तो आपको 14 माइक्रो ग्राम विटामिन B12 मिलेगा यदि आप 85 ग्राम सीप लेते हैं तो आपको लगभग 15 माइक्रो ग्राम विटामिन B12 मिलेगा अगला है मटन स्टू इसको बनाने के लिए जरूरी सामगरी है देट सो ग्राम मटन, एक चौथाई नारियल, आधा कटा हुआ प्याज, एक चमच पिसा हुआ अद्रक लहसुन और हरी मिर्च, एक चौथाई चमच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चमच गरम मसाला पाउडर आपको एक चमच सभी साबुत मसालों की भी जरूरत होगी, जैसे की काली मिर्च, एलाईची, दालचीनी, लौंग, तेजपत्ता आपको आधा कप थोड़ी सबजियों की भी जरूरत होगी, मैं फंडसी, मटर और गाजर का इस्तमाल करूंगी आपके स्वादनुसार नमक लें और एक चमच तेल या घी, तरीका मटन को अच्छी तरह धो कर साफ कर लें, इसमें नमक और पिसा हुआ अद्रक लहसून और हरी मिर्च लगाएं, इसे 20 से 30 मिनिट के लिए अलग रख दें एक प्रेशर कुकर में तेल गरम करें, साबुत मसाले और तेज पत्ता भी डालें, फिर कटा हुआ प्यास डालकर भूनें, मटन के टुकडे और हल्दी पाउडर डालें, अच्छी तरह मिलाएं और 2 से 3 मिनिट के लिए पकाएं, एक गिलास पानी डालें, फिर कुकर की के साथ ठकन लगाएं, कम आच पर 3 से 4 सीटी आने तक पकाएं, इस बीच आप नारियल का दूद तयार कर सकते हैं, जो स्टू में डाला जाएगा, धुले हुए नारियल के टुकडों को आधा कप पानी के साथ पीसे, पीसे हुए नारियल को छलनी में चान ले, जादा दू चलनी के नीचे एक कटोरी में नारियल का दूद भर ले, बचे हुए नारियल को आधा कप पानी के साथ मिकसर में डाले, नारियल के दूद को पीसने और निकालने के तरीकों को दो बार दोहराएं, जब मटन पक जाए तो भाप अपने आप निकल जाने के बाद धकन खोले इसमें तैयार नारियल का दूद और गरम मसाला पावडर डाले, साथ ही सबजियां डाले कम आज़ पर पांच से साथ मिनट तक पकाएं मटन स्टू तैयार है इस स्टू की एक कटोरी लगभग 4.2 माइक्रोग्राम विटामिन 12 देगी अगला है बकरी के कलेजी की सूखी करी इसे बनाने के लिए आपको बताई गई सामगरी की जरूरत होगी 85 ग्राम बकरी की कलेजी एक प्यास कटा हुआ 4-5 कड़ी पत्ते एक चमच पिसा हुआ अदरक लहसुन आधा चमच जीरा आधा चमच राई जरूरी मसाले है 1 चमच काली मिर्च पाउडर 1 चोथाई चमच हल्दी पाउडर आधा चमच लाल मिर्च पाउडर आधा चमच धनिया पाउडर सजावट के लिए आपको एक मुठी धनिया की पत्तियों की जरूरत होगी और आधा नीम्बू, स्वाद अनुसार नमक लें और एक बड़ा चमच तेल या घी तरीका कलेजी के टुकडों को अच्छी तरह धो लें नमक, पिसा, अद्रकलसुन और सारे मसाले कलेजी पर लगाएं इसे ढख कर आदे घंटे के लिए अलग रख दे इसे एक बरतन में निकाल लें, एक गिलास पानी डाले और पांच मिनट तक पकाएं इसके बाद एक बरतन में तेल या घी गरम करें, राई, जीरा और कड़ी पता डाले जब यह फूटने लगे, कटा हुआ प्यास डालें और भूने कलेजी की करी डालें और पानी सूखने तक पकाएं कटी हुई धनिया की पत्यों और नीम्बू के रस्से सजाएं बकरी के कलेजी की सूखी करी तैयार है इस करी की एक कटोरी से 77 माइक्रोग्राम विटामिन B12 मिलेगा अच्छे स्वास्त के लिए इन सभी पौश्टिक खानों को अपने आहार में शामिल करें अब यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुडने के लिए धन्यवाद हमसे जुडने के लिए यहीं समाप्त है